पंचायत के अध्यक्ष हो, चाहे हम उपाध्यक्ष हो, ये कैमरा वाले भी मुझे डिस्टर्ब नहीं करें भाई, चाहे हम उपाध्यक्ष हो और चाहे हम पार्षद हो, देखिए, और मुख्यमंत्री हो जाए, मंत्री हो, हम सब हैं जनता के सेवक। सेवक हैं कि नहीं बताओ? सेवक हैं कि नहीं? लोकतंत्र में हम हैं जनता की सेवा के लिए, जनता की बेहतरी के लिए। और इसलिए एक मंत्र, एक श्लोक मैं आज आपको सुनाना चाहता हूं। गीता में जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा था, अच्छा कार्यकर्ता कौन, उन्होंने एक श्लोक कहा था, मुक्त संगो अनहमवादी धृति उत्साह समन्विता सिद्धि असिद्धियो निर्विकारा कर्ता सात्विक उच्चते। मुक्त संगों का मतलब जीतने के बाद हम कुछ लोगों के नहीं हैं, अगर पार्षद हैं तो पूरे वार्ड के पार्षद हैं, अगर अध्यक्ष हैं तो पूरे शहर के अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं तो पूरे शहर के उपाध्यक्ष हैं। और नहीं तो जब वार्ड में गए और कोई ने कहा कि भैया हमारे काम कर देना, अरे आ गए, वोट दिया था उसके साथ खड़े थे, चलो जाओ, नहीं करते। अब जीतने के बाद देखो, हमको ध्यान रखना है तो सबका रखना है। याद रखना, तुलसीदास जी ने बड़े सरल शब्दों में कहा था, पर हित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ासम नहीं अधमाई। दूसरों का भला करने से बड़ा कोई धर्म नहीं है और दूसरों का बुरा करने से बड़ा पाप कोई नहीं है। सही बात है कि नहीं? तो जीतने के बाद हम सबके हैं, हम बेहतर काम करने की कोशिश करेंगे। जिनने आज नहीं दिया कल अपन को देंगे, अच्छा काम करेंगे तो क्या चिंता की बात है, कल मौका देंगे वो। और इसलिए मुक्त संगो अनहमवादी मतलब घमंड नहीं आना चाहिए, अहंकार नहीं होना चाहिए। अनहमवादी का मतलब देखो, हम सब जानते हैं घमंड कौन का बचा। लो बाप अपने बुजुर्ग कहते थे रावण कंस का नहीं बचा तो कौन का बचेगा। इसलिए घमंड मत करना, अच्छे नेता बनना। मुक्त संगो अनहमवादी। धृति मतलब मेरी बहनों और भाइयों, धैर्य हमेशा रखना। देखो अब अपन ने ऐसा काम चुना है जिसमें जनता रोज आएगी, सवेरे छह बजे पहुंच गए और पार्षद जी पानी नहीं आओ, और आपने कि मर जाए का वोट देकर खरीद लो का हमें सवेरे से आ गए। अब एक विचार ये हो सकता मन में कि सवेरे सवेरे आ गए, अरे भैया चुने हैं तो आएंगे।
भाई जनता के पास, जनता तो नहीं आई थी कि आप खड़े हो जाओ, अपन ही गए थे कि सेवा करवाओ, हम आपके सेवक हैं। तो भैया सवेरे भी आएंगे, शाम को भी आएंगे, दोपहर को भी आएंगे, रात को भी आएंगे, बीमार हो जाएंगे तो आएंगे, पानी नहीं मिलेगा तो आएंगे, बिजली नहीं मिली तो आएंगे, मच्छर भिन भिनाए तो आएंगे, क्योंकि वो कौन के पास जाए? मामा तो आसानी से मिल नहीं सकता। <laughs> सबसे जल्दी कौन मिलेगा? सबसे जल्दी मिलेगा पार्षद। सवेरे सवेरे पहुंच जाएंगे। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि मेयर और अध्यक्ष से भी बड़ी जवाबदारी कोई की है तो पार्षद की है, वो बड़ी जवाबदारी है। और मुझे ये कहने में भी कोई दिक्कत नहीं है कि मैं भूपेंद्र जी या भदौरिया जी या पूरी टीम भी अच्छा काम कर पाएंगे तो आपके कारण ही कर पाएंगे, आपके कारण, क्योंकि आप सबसे नीचे घूमते हो। लेकिन ऐसे में धैर्य नहीं खोना। कोई गुस्सा हो गया, हो जाते हैं ना कई बार, आ गए अभी तक कहां थे, मरे जा रहे हैं, तो अपन भी गुस्सा हो गए, खरीद लिया क्या तुमने? अरे भैया अपन सेवक हैं, तो धैर्य नहीं खोना। अच्छा कई बार दिक्कत होती है, अब जैसे सड़क में गड्ढा हो गए, बरसात बहुत है, पैसा आ नहीं रहे, दिक्कत होती है। हालांकि सड़क के गड्ढों के लिए आज पैसे का इंतजाम करूंगा मैं, क्योंकि हर जगह, हर जगह परेशानी होती है, सबसे कठिन होती है मोहल्ले की सड़कें। तो आज हम कुछ इंतजाम करने वाले हैं, लेकिन सब चीज नहीं हो पाती कई बार, क्योंकि व्यवस्था करना पड़ता है, इंतजाम करना पड़ता है। तो ऐसे में भी हमने कोशिश की और सफल नहीं हुए तो मन कई बार व्यथित हो जाता है, दुखी हो जाता है, कहां फंस गए यार। लेकिन ऐसे में धैर्य नहीं खोलना, धैर्य नहीं खोना, रास्ता निकालने की कोशिश करना। और इतना मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, हमारी सरकार, हमारे मंत्रीगण, आपके मेयर, अध्यक्ष आपको पूरा सहयोग करेंगे, मिलके हम करने की कोशिश करेंगे। और एक बात और सुनो, उत्साह से हमेशा भरे रहना, धृति उत्साह। देखो अपन है जनता के नेता, अगर अपन निराश हो गए, अपन ने निराशाजनक बात शुरू कर दी, तो फिर कुछ हो ही नहीं सकता, जनता भी निराश हो जाएगी। देखो नेता वो है जो कभी निराश और हताश नहीं होता, हर परिस्थिति में जो रास्ता निकालता है। तो उत्साह से भरे रहना। नहीं जनता आई अपने पास कि फलाना काम नहीं हो रहा, तो अपन ने भी कह दिया अरे नहीं हो सकता, बेकार की बात है यार। लेकिन हम देखो दो तरह के लोग होते हैं, एक वो होते हैं जिनके पास जिंदा जाए तो उसको भी मुर्दा कर दे, अरे कुछ नहीं हो सकता, अरे सब बेकार है।
वो अच्छा भला आदमी आए तो उसको भी मुर्दा कर दे। और एक वो हो सकता है, एक वो होता है जो मुर्दे में भी प्राण फूंक दे कि कैसे नहीं होगा, मिलके करेंगे, करके देंगे, चिंता मत करो, उत्साह से भरे रहे। ये भगवान कृष्ण ने कहा है, वो वो मंत्र मैं दे रहा हूं। ऐसे कार्यकर्ता जो सफलता और असफलता में भी समान होते हैं, वो होते हैं सात्विक कार्यकर्ता। और एक और आप रट लेना मेरी बात, एक सूत्र है सफल होने का सूत्र, क्योंकि आप यहीं तक थोड़ी रहना है, अपन को और भी आगे जाना है। एक सूत्र जो मैं बचपन से ध्यान में रखता हूं, पांव में चक्कर, मुंह में शक्कर, सीने में आग और माथे पे बर्फ। पांव में चक्कर मतलब सवेरे उठो और निकल जाओ अपने शहर में, निकल जाओ अपने वार्ड में। कई बार चाय भी दूसरे के घर ही पियो, सवेरे सवेरे अपने घर चाय पीने की भी जरूरत नहीं है। टाइम बांध के एक घंटा भ्रमण करूंगा और लोगों से मिलना जुलना, संवाद, चर्चा, लोगों से बचना नहीं है, लोगों के सामने जाना है, उनको मिलने का मौका देना है। कई बार नहीं होगी आज समस्या हल देखेंगे, लेकिन लगातार अपने कार्य क्षेत्र में घूमते रहो। इसका मतलब है पांव में चक्कर। समझ गए मेरी बात? पीछे से आवाज नहीं आ रही, मेरी बात समझे? पांव में चक्कर। और दूसरी है मुंह में शक्कर, मतलब कड़वा मत बोलो, मीठा बोलो। अगर कोई चीज तत्काल नहीं हो सकती तो प्रेम से तो बोल लो यार। प्रेम से बोलने में कुछ लगता है क्या बताओ? पीछे तक बताओ, लगता है क्या? अच्छे ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, आपहु को शीतल करे और हूं शीतल होए। कई बार तो मीठी वाणी में ही काम चल जाता है कि भैया कुछ हुआ नहीं हुआ, बात बड़े अच्छे से करी, आदमी तो अच्छा है, बहन तो अच्छी है। कई बार इसमें भी काम चल जाता है। और इसलिए करने की कोशिश करना, लेकिन बोलना अच्छा, क्योंकि हम जनप्रतिनिधि हैं। देखो अपनी व्यक्तिगत जिंदगी नहीं रह सकती, हमें नहीं सुनना, नहीं सुनना तो चुनाव काय को लड़े, जीत के काय को आए, सुनना ही पड़ेगा तुम्हें, अच्छे से बोलना ही पड़ेगा। हम अच्छे से बोलेंगे तो हम लोगों को संतुष्ट भी करेंगे और हमारी छवि भी लोगों के दिल और दिमाग में अच्छी बनेगी। ये हो गया मुंह में शक्कर और सीने में आग, मतलब काम करने की तड़फ होनी चाहिए। मेरे वार्ड को सबसे अच्छा वार्ड बनाऊंगा, स्वच्छता में बनाऊंगा, विकास में बनाऊंगा, लोगों की समस्याओं को हल करने में बनाऊंगा या बनाऊंगी, इसमें कसर नहीं छोड़ना। ये सीने में आग होती है। देखो आदमी को आलसी कभी नहीं रहना चाहिए। मैं मेरा ही उदाहरण दे रहा हूं। मैं सवेरे साढ़े छह सात बजे कई बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कलेक्टरों को, कोई जिलों को जोड़ लेता हूं। सवेरे सवेरे मेरा काम शुरू हो जाता है। सवेरे से लेके देर रात तक काम करता हूँ। मैं थकता इसलिए नहीं हूँ, एक आग अंदर जलती रहती है, और कर और कर, तू केवल सोने के लिए थोड़ी है, तू बैठने के लिए थोड़ी है, तू आठ करोड़, साढ़े आठ करोड़ लोगों के लिए है, तो ये आराम करने का कोई हक नहीं है, तो कर। और एक और बात बताता हूं अनुभव की कि जब ये तड़फ मन में पैदा होती है तो अपने शरीर से ऐसे रसायन निकलते हैं जो दिन रात काम करने की ताकत देते हैं, शक्ति देते हैं। ये मैं ऐसे ही ऐसे झूठ मूठ नहीं कह रहा। अगर किसी को मैया वैष्णव देवी के दर्शन करने जाना हो तो पैदल कितना चलना पड़ता है? चौदह किलोमीटर। आप बताओ, भोपाल में मैं आपसे कह दूं पहाड़ पर चढ़ने की नहीं कहूं, मैं वैसे कह दूं चौदह किलोमीटर चले जाओ, कोई जाएगा क्या? जा ही नहीं सकता। अरे कहां मर जाएंगे, गाड़ी चाहिए जरा में। लेकिन मैया के दर्शन की तरफ अगर मन में है तो चौदह किलोमीटर कैसे चढ़ जाते हैं पता ही नहीं चलता, क्योंकि मन में संकल्प हो गया कि हमको ये पूरा करना है। याद रखना, मैं जो बता रहा हूं अपने अनुभव से बता रहा हूं। अगर मन में तड़फ है तो शरीर से ऐसे रसायन निकलते हैं जो दिन और रात काम करने की ताकत आपको दे देते हैं, जैसे नरेंद्र मोदी जी को भी भगवान ने दी है। ये आता है अंदर से। और इसलिए ये अगर सीने में आग रही तो अपने आप वो चीज हमारे शरीर को उसके लायक बना देती है। और माथे पे बर्फ का मतलब है दिमाग ठंडा रखना। समझ गए नहीं मेरी बात? जरा जरा में गुस्सा हो गए, नाराज हो गए, लड़ पड़े। कई बार पत्रकार पहुंच गया सवेरे सवेरे, बड़े गड्ढा और धूल है तुम्हारे क्षेत्र में, और अपन ने भड़क के कह दिया क्या कर लोगे, है तो है तो है, पता चला वही वायरल हो रहा है, <laughs> वही छप रहा है। अच्छा एक ध्यान और रखना, आजकल आजकल ये मोबाइल बड़ा खतरनाक है। ये सोच के रखना कि जो कहते हो ये मत सोचना कि अकेले में कह रहे हो, जो कहोगे वो वायरल होगा और फिर लोग बताएंगे देखो पार्षद क्या कह रहा है, देखो अध्यक्ष क्या कह रहा है। कई बार देखा ना, जरा जरा सी चीजें वायरल होती रहती, टीवी में आ जाती, मीडिया में आ जाती है। और इसलिए माथे पे बर्फ का मतलब संयत रहना और कोई चीज ऐसी ना निकले कि जिसके कारण अपनी प्रतिष्ठा खराब हो। ठंडा दिमाग अपना रहना चाहिए। ये हमारे सफल होने के गुण हैं। हमको सफल जनप्रतिनिधि बनना है, हमको सफल राजनेता बनना है। और एक बात मैं फिर दोहरा रहा हूं, नियम प्रक्रिया पूरी पढ़ना। आज उपलब्ध करा रहे हैं ना हम सारे नियम प्रक्रिया आज उपलब्ध करा रहे हैं आपको। अब पढ़ के समझ लेना। इतनी चीजें हैं करने की, उनमें से कुछ मैं आपको बताऊंगा कि जनता को निहाल कर दोगे। जितनी चीजें हम दे सकते हैं उसी में अगर ढंग से समझ लिया, हम कैसे कर सकते हैं ये जान लिया, योजनाएं पहचान ली, तो मैं सच कहता हूं आप जनता के दिल पे राज करोगे। ये मेरा दावा है, आप जनता के दिल पे राज करोगे। लेकिन हम पढ़े ही नहीं, देखे ही नहीं, तो फिर चीज समझ में थोड़ी आएगी। इसलिए सारी चीजें समझना। अब छोटी छोटी चीजें, बिल्डिंग परमिशन पहले तीन तीस दिन में मिलती थी, अब तय कर दिए पंद्रह दिन में। अब इसमें तय कर दिया है कि जो अधिकारी नहीं देगा वो आपको करवाना है, वो मुझे नहीं करना। जो अधिकारी निश्चित समय में नहीं देगा, हमने कानून बनाया है, उस कानून में public service delivery guarantee act, अगर सारी औपचारिकताएं पूरी होने के बाद भी कोई परमिशन निश्चित समय सीमा में नहीं दे रहा तो उसके खिलाफ जुर्माना हर दिन लगता जाएगा और वो हर्जाने के रूप में जिसका काम देर से होगा उसको दिया जाएगा। लेकिन अगर अपन को पता ही नहीं है तो हम कैसे करेंगे? हर एक सर्विस की, हर एक सेवा की समय सीमा तय है। देखिए, अपने जो काम है शहरी विकास के, एक विजनरी मास्टर प्लान, उसका प्रभावी क्रियान्वयन हमको करना है। शहरी अधोसंरचना का, जिसमें सड़क, पानी, सारे निर्माण के काम आते हैं, उनको ठीक से बना के देना है। एक बात सबके लिए आवास। मैं आज बड़ी खुशी से कह रहा हूं, भोपाल की मेयर भी यहां बैठी है और हमारे भाई रामेश्वर शर्मा, उनके क्षेत्र में कल कार्यक्रम था। मैं कल बहुत गदगद और प्रसन्न था, बहुत गदगद और प्रसन्न था, इसलिए कि हमने madhyapradesh में माफियाओं पर कार्रवाई की। गुंडे, दादा, दबंग, बदमाश, ये जनता की जिंदगी को दूभर कर देते हैं, बड़ी-बड़ी जमीनों पर कब्जा कर लेते हैं। इनके डर के कारण कई बार लोग इनके खिलाफ आवाज नहीं उठाते। madhyapradesh की धरती पर ऐसे गुंडे, बदमाश और दबंगों को कुचल के हमने इक्कीस हजार एकड़ जमीन मुक्त कराई, इक्कीस हजार एकड़ जमीन। और मेरा प्लान है, मैं आपका भी सहयोग चाहता हूं, उसमें से जो जमीन शहर में है वो जमीन हम गरीबों के मकान बनाने के लिए दे दें, गरीबों के मकान बनाएं। बोलो ठीक है कि नहीं? पीछे तक से आवाज आए, ठीक है कि नहीं? कल उसकी शुरुआत हुई है नीलवड़ से। बड़े बदमाश थे, पता नहीं कौन कौन थे, नाम वाम मैं नहीं लूंगा, उनसे जमीन मुक्त कराई। कुछ लोग बचाने भी आए तो हम कहें इनको तो नहीं छोड़ेंगे हम। जो जनता की चालीस एकड़ जमीन दबा रखी, बताओ भोपाल में, बताओ भैया, ऐसा होने देना चाहिए क्या? छुड़ा ली, जेल भेज दिया और कल गरीबों के मकान बनाने के लिए भूमि पूजन कर दिया कि आप गरीबों के मकान बनेंगे। हर शहर में जहां ऐसी जमीनें हैं वहां गरीबों के मकान बनेंगे। देखो, पहली चीज कम से कम रहने की जगह तो हो रे गरीब को। तन्नू पन्ना कल्लू लल्ला मन्ना जुम्मन कहाँ जाएगा बताओ? झुग्गी झोपड़ियों में, बदतर स्थिति में, कितनी खराब स्थिति में कई जगह पड़े रहते हैं। अपना संकल्प है जिसमें आपका मुझे साथ चाहिए, सबको आवास। और उसकी पहली चीज है सबको जमीन। तो जिनके पास कुछ है ही नहीं।